साथियों नमस्कार, आज हम आपको एक ऐसे घाटी के बारे में बताने जा रहे हैं, जो भारत देश की सीमा से सटा हुआ नेपाल देश है, नेपाल देश में नारायन घाटी इस्थित है, हम आज उसी घाटी का एक नया वीडियो लेकर आए हैं, और आपको हम दिखाना चाहत हैं, यह नारायन घाटी जब लोग भारत से नेपाल की सीमा में प्रवेश करते हैं, तो रास्ते में यह नारायन घाटी काठ मांडू के रास्ते पर पड़ती है, जब लोग काठ मांडू पस्पतिनाथ का दर्शन करने के लिए जाते हैं, तो यह नारायन घाटी रास्ते मे मिलती है यह नाराण घाटी लगभग 200 किलो मीटर में इस्थित है जो बहुत लंबी घाटी है और उसमें तमाम चड़ाई हैं यहां पर जो भी चाहे वह छोटे वाहन हो चाहे बड़े वाहन हो बसो बहुत धीरे धीरे गती से चड़ाई चड़ते हैं घाटी के वगल में नाम दिया गया यह नेपाल देश की सबसे बड़ी घाटी है यहाँ पर देखा जा रहा है कि इस घाटी के बगल घने जंगल भी दिखाई पड़ रहे हैं और यहाँ पर तमाम नए नए किस्म के बहुत बिसाल बिरिक्ष हैं और कहीं कहीं पर देखा जा रहा है कि घाटी के बगल में भी गाउं बसे हुए हैं और देखा जा रहा है कि यहां की जो सडकें हैं सडकों की हालत तो ठीक है लेकिन यहां बगल में डरावना जैसा लगता है जो बगल में घाटी है बड़ा डर लगता है यहां पर चलने में द इस्थित है. झाल को बागभा? झाल को बागभा?